अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back again to the channel. आज मैं आप लोग के साथ एक छोटा सा मिनी सा cookingvlogs share करने वाली हूँ, जिसमें हम एक बहुत ही डिलीशियस सा snacks बना के रेडी करेंगे, जो हम बच्चों को जो है लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर उसी की तैयारी चल रही है। मैं काफ़ी बार बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटीज़ में ऐसे snacks घर पे बनाकर रेडी रखती हूँ, ताकि जो है बाहर से ख़रीद के लाने की नौबत ना आए और बच्चे घर में ही ऐसी चीज़ों का टेस्ट कर ले, बाहर से जो है जंक खाने की नौबत ना आए। तो यहाँ पर हमने जो है peanuts ले लिए हैं, चने की दाल ले ली है और यहाँ पर मैं थोड़े से curry leaves भी निकाल लूँगी। तो यहाँ पर हम जो है makai chevda बना के रेडी करेंगे। ये गुजराती फेमस स्नैक है, ये आप सभी को पता ही होगा क्योंकि ये काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पर मैंने सारे ingredients रेडी कर लिए हैं और साथ ही में हमने curry leaves ले लिए हैं। इनकी quantity आप अपने according रख सकते हो। और ये है cornflakes, या फिर आप इसको मकई के पापड़ भी कह लो। ये इस तरह के नज़र आते हैं। ये हमने ले लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया था और मीडियम फ्लेम पर हम इनको थोड़े-थोड़े करके ऐड कर लेंगे। एक साथ ज़्यादा quantity ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हो ये दिखने में छोटे होते हैं, लेकिन फ्राई होने के बाद ये एकदम से जो है पॉपअप हो जाते हैं, फूल जाते हैं और ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। तो आप इनको मीडियम फ्लेम पर फटाफट से फ्राई कर लेना। उसके बाद यहाँ पर मैंने आधा कप जितने peanuts ले लिए हैं, इनको भी हम इस तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और इसी तरह से हम बाकी सारे ingredients को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप जितनी chanaa daal ले ली है, इसको भी हम इस तरह से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इस तरह से छन्नी में डाल के आप ऐड करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इनको फ्राई होने में। और क्योंकि ये सारी चीज़ें काफ़ी जल्दी फ्राई हो जाती हैं तो इसलिए हम इसको छन्नी में डाल के फ्राई करेंगे ताकि ये कोई भी चीज़ जल ना जाए। और इसमें जितने भी ingredients है, जैसे कि peanuts है और साथ में जो curry leaves है और जो भी chanaa daal है, उनकी quantity आप अपने according अपनी फैमिली के टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा। फाइनली इसको टेस्ट देने के लिए हम एक मसाला रेडी करेंगे। तो एक ग्राइंडर जार में हमने one and half tablespoon red chilli, आधा टीस्पून haldi powder, salt as per taste, two teaspoon zeera, four tablespoon शक्कर यानी कि sugar, चीनी, वन टीस्पून इसमें हम ऐड कर देंगे chaat masala और वन एंड हाफ टेबल स्पून हम इसमें saunf ऐड कर देंगे। Saunf इसका मेन इंग्रेडिएंट है, इसलिए saunf हमें बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। ये बिल्कुल हमें जो बाहर से हम रेडीमेड ख़रीद के लाते हैं वैसा टेस्ट देगा। और इसमें जो चिली है वो अपने टेस्ट के according आप एडजस्ट कर सकते हो। फाइनली हम इसको बिल्कुल इस तरह से फाइन सा ग्राइंड कर लेंगे।
तो अब हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो हमने मसाला रेडी किया है वो ऐड कर देंगे। और मसाला ऐड करने के बाद जो हमारा chevda है इसमें एक तरह से जान आ जाएगी और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। फाइनली हम इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में दो से तीन महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हो। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो ख़राब हो जाए। मैंने जितनी क्वांटिटी बनाई है वो मुझे पूरे एक महीने तक चल जाती है। बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। और ये मेरा मिनी व्लॉग कैसा लगा आपको ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको एक लाइक ज़रूर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।